Hello people, this is Ashish, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग करने वाले हैं ssc GD 2023-24 का PRACTICE SET नंबर 22। उम्मीद करते होंगे आप लोग पिछले सेट्स को रिवाइज कर रहे होंगे। देखते हैं आज के सेट का पहला प्रश्न हमारा क्या है। पहला प्रश्न कहता है Ram spend five by eight of her weekly salary on rent and one by three of remaining salary on food, leaving rupees forty for other expenses. The weekly salary of Ram. कह रहा है कि राम अपनी सैलरी का पाँच बटे हिस्सा खैर खर्चा करता है रेंट पर और बची हुई एक बटे तीन का खर्चा करता है किस पर, खाने पर, और उसके पास अभी भी चालीस रुपये बचते हैं फॉर अदर एक्सपेंस। ऐसे सवालों में क्या करते हैं, जब कभी भी फ्रैक्शन में दिया जाए तो नीचे डिनोमिनेटर का एलसीएम लेके टोटल सैलरी कितनी मानते हैं, डिनोमिनेटर का एलसीएम, तो टोटल सैलरी बराबर हो जाएगी, मान लेते हैं let total salary, total weekly salary कितनी हो जाएगी इसकी मान लेते हैं एलसीएम ऑफ आठ और तीन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर यूनिट। ठीक है, अब क्या कह रहा है कि वो वीकली सैलरी रेंट पर कितनी खर्चा करता है, रेंट पर, रेंट पर खर्चा करता है पाँच बटे आठ, यानी कि हम चौबीस का पाँच बटे आठ खर्चा कर देंगे, कितना हो जाएगा, पंद्रह रुपये। ठीक है, अब हमने पंद्रह यूनिट यहाँ पर रेंट पर खर्चा कर दिया, बचा कितना, नौ यूनिट। पंद्रह खर्चा कर दिया है, बचा हमारे पास नौ यूनिट। कह रहा है कि one by three of remaining salary on food, जो नौ यूनिट बचा रिमेनिंग का वन बाई थ्री यानी कि एक बटे तीन, फूड पर कितना खर्चा करता है, <clears throat> food पर खर्चा करता है तीन, तीन यूनिट का। ठीक है, तो अब उसके पास जो बचा कितना है अदर एक्सपेंसेस के लिए कितना बचा है इसके अकॉर्डिंग ट्वेंटी फोर यूनिट के अकॉर्डिंग, देखो पा-, पंद्रह तीन अठारह से खर्च कर रहा है, टोटल यूनिट चौबीस है, बचा कितना है छः यूनिट, और छः यूनिट की वैल्यू वो क-, लिखा है कि अदर एक्सपेंसेस के लिए चालीस रुपये बचा के रखता है, तो अदर छः यूनिट की वैल्यू कितनी दी चालीस, तो यहाँ से हमको निकल आएगी एक यूनिट की वैल्यू, यानी कि एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा चालीस बटे छः रुपये। हाँ, अब क्या कह रहा है, कह रहा है कि बताओ कि राम का साप्ताहिक वेतन क्या होगा, यानी कि साप्ताहिक वेतन निकालना, एक यूनिट की वैल्यू अगर हमें चालीस बटे छः निकालना है तो साप्ताहिक वेतन में टोटल सैलरी मानी कितनी थी, मानी थी हमें ट्वेंटी फोर यूनिट, तो ट्वेंटी फोर यूनिट के बराबर कितना हो जाएगा चालीस बटे छः इंटू ट्वेंटी फोर का कर देंगे इसमें गुणा छः चौको चालीस, ठीक है, इस कितनी हो जाएगी एक सौ साठ रुपये, कितनी एक सौ साठ रुपये उसकी साप्ताहिक सैलरी है। आगे बढ़ते हैं, the selling price of twenty eight article is equal to the cost price of sixteen article, what is the profit और लॉस परसेंटेज। कह रहा है कि selling price of an article, selling price of an twenty eight article मतलब अट्ठाईस आर्टिकल का सेलिंग प्राइस बराबर है किसके, <clears throat> Cost price of sixteen article, यानी कि सिक्सटीन आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस के। ठीक, तो यहाँ से सीपी और एसपी का रेशियो निकल कर आएगा, यानी कि एसपी अपॉन सीपी बराबर हो जाएगा कितना, <clears throat> सोलह अपॉन अट्ठाईस। यानी कि यहाँ पर हमको पढ़ देखो एस पी सोलह है यूनिट है और सी पी हमारा अट्ठाईस, यहाँ पे हमें लॉस दिख रहा है, क्या दिख रहा है, लॉस। इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे, चार चौको सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि सात रुपए की चीज़ अगर चार रुपए में बेच रहे तो लॉस कितने का हो रहा है, लॉस बराबर क्या होता है, सीपी और CP minus SP, loss बराबर होता है सीपी माइनस एसपी, तो कितने रुपए का हो रहा है, तीन यूनिट का लॉस हो रहा है। और लॉस परसेंटेज निकालेंगे तो लॉस परसेंटेज पूछा गया है, लॉस परसेंट कितने प्रतिशत उसको घाटा हो रहा है, तो लॉस प्रतिशत बराबर क्या हो जाएगा, लॉस प्रतिशत होता है loss upon C P into hundred, तो लॉस हो रहा है तीन रुपये का और सी पी हमारा सात है, तो इसको हम परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, तीन सौ बटे सात। देखो तीन सौ बटे सात, एक बटे सात क्या होता है, चौदह सही चौदह, चौदह सही दो बटे सात या फिर चौदह पॉइंट दो आठ, ठीक है, चौदह पॉइंट दो आठ, यानी कि चौदह का तीन गुना कर दो, चौदह तीन बयालीस, लॉस होगा बयालीस पॉइंट एट सिक्स परसेंट, कितना, बयालीस परसेंट, बयालीस पॉइंट एट सिक्स प्रतिशत। आगे बढ़ते, in an election two candidate ten percent does not cast their votes and one fifty votes were declare as an, एक इलेक्शन होता है जिसमें दो कैंडिडेट खड़े होते हैं, जिसमें दस परसेंट अपना वोट कास्ट नहीं करते हैं और डेढ़ सौ जो वोट कास्ट करते हैं उसमें से डेढ़ सौ वोट को इनवैलिड घोषित कर दिया जाता है। Winner candidate get three fifty votes more than the opposition for this, for this winner candidate got fifty percent of total vote. ऐसे में जो विनर कैंडिडेट होता है वो पचास परसेंट वोट पाता है किसी टोटल वोट्स के तहत। तो loser candidate get the vote, पूछा गया है कि द लूजर कैंडिडेट कितने प्रतिशत वोट पाता है। बोला गया दो उम्मीदवार एक चुनाव में दस परसेंट वोट नहीं डालते हैं, दो उम्मीदवार के चुनाव में दस परसेंट वोट नहीं डालते, डेढ़ सौ डाले गए वोटों में से डेढ़ सौ वोट अवैध घोषित कर दिए जाते हैं। विजेता उम्मीदवार के विपक्ष से अधिक वोट मिलते हैं, इस विजेता उम्मीदवार को कुल वोटों के पचास परसेंट मिले हैं तो हारने वाले उम्मीदवार को वोट मिलते हैं। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल है। बोला गया है कि दो लोगों का चुनाव है, कैंडिडेट कितने हैं, दो, ए और बी, दो कैंडिडेट हैं, जिसमें कि मान लेते टोटल वोट कितने हैं, टोटल वोट भी हंड्रेड प्रतिशत, टोटल वोट कितने हैं, हंड्रेड प्रतिशत, हंड्रेड प्रतिशत वोट टोटल है, ठीक है। अब बोला गया है कि इसमें से दस परसेंट वोट कास्ट नहीं करते, यानी कि अगर दस परसेंट वोट कास्ट नहीं करते हैं तो वोट कास्ट कितने करते हैं, देखो सौ में से दस परसेंट कास्ट नहीं करेंगे मतलब नब्बे लोग वोट कास्ट करेंगे, कितने, नब्बे, नब्बे प्रतिशत लोग वोट कास्ट करते हैं, ठीक। अब बात करते हैं, ये हो जाएगा कास्ट वोट, कास्ट मतलब डाले गए वोट। अब बोला गया डेढ़ सौ वोट अगर इसमें से इनवैलिड घोषित कर दिए जाए, यानी कि अब वैलिड वोट कितने हो जाएंगे, वैलिड वोट हो जाएंगे अगर डेढ़ सौ वोट नब्बे परसेंट में से इनवैलिड घोषित कर दिए हैं तो डेढ़ सौ वोट इनवैलिड घोषित हो गए, तो अब जो वैलिड वोट हो जाएंगे नब्बे परसेंट माइनस डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो वैलिड वोट कितने होंगे? अब बोला गया है कि जो विनर कैंडिडेट है, जो विनर कैंडिडेट पचास परसेंट ऑफ टोटल वोट पाता है, तो विनर कैंडिडेट, विनर कैंडिडेट मान लेते हैं ए हमारा ए विनर है, ये लूजर है, तो विनर कैंडिडेट ए को वोट कितने मिलते हैं? ए को मिलते हैं सौ पचास परसेंट, यानी कि सौ परसेंट टोटल वोट का पचास, यानी कि ए को मिलते हैं पचास परसेंट वोट। कितने? पचास परसेंट वोट। तो बी को कितने मिलेंगे? अगर भाई ए को पचास परसेंट वोट मिले तो बी को कितने मिलेंगे? बी को मिलेंगे जो, जो टोटल वैलिड वोट्स, वोट तो वैलिड में से ही मिलेंगे काउंट, लेकिन वो कंपेयर कर दिया गया वहाँ से सौ परसेंट से, लेकिन जो बी को मिलेंगे वो नब्बे परसेंट जो वैलिड वोट है माइनस डेढ़ सौ से मिलेंगे माइनस पचास प्रतिशत। कितना? माइनस पचास प्रतिशत। तो इसको कितने मिलेंगे? इसको मिलेंगे चालीस परसेंट माइनस डेढ़ सौ। इसको जो वोट मिलेंगे कैंडिडेट बी को वो मिलेंगे चालीस परसेंट। अब कह रहा है कि जो विनर कैंडिडेट है उसको ती-, साढ़े तीन सौ वोट ज़्यादा मिलते हैं, यानी कि साढ़े तीन सौ वोट जो अब डिफरेंस बिटवीन their ए और बी के वोट में हो जाएगा, तो ए को मिलते हैं पचास परसेंट, पचास परसेंट माइनस ए को कितने मिलते हैं चालीस परसेंट माइनस डेढ़ सौ, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस डेढ़ सौ। इनके बीच का डिफरेंस कितना दिया गया साढ़े तीन सौ वोट। अब भाई इन दो दस परसेंट, अब ये डेढ़ सौ उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, यानी दस परसेंट की वैल्यू हमें मिलकर आएगी दो सौ। तो हम यहाँ से निकाल लेंगे सौ, सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो हज़ार। दस परसेंट की वैल्यू दो सौ है तो सौ परसेंट यानी यहाँ पे सौ का मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर सौ मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा दो सौ, दो हज़ार वोट। टोटल वोट कितने निकल आए दो हज़ार। अब देखो बिना एक कैंडिडेट को कितने वोट मिलते हैं, एक कैंडिडेट को वोट मिलते हैं fifty percent of total vote, यानी कि ए को अगर हज़ार वोट मिले हैं, कितने हज़ार वोट, तो बी को बताओ कितने मिले, बी को इससे साढ़े तीन सौ कम मिलते हैं। ए माइनस बी का डिफरेंस कितना, देखो बोला गया जो विनर कैंडिडेट है वो लूजर कैंडिडेट से साढ़े तीन सौ वोट कम मिलते हैं, ठीक है। तो, तो बी को कितने मिलेंगे, बी को मिलेंगे यहाँ पर साढ़े छः सौ वोट, कितने साढ़े छः सौ वोट। अब पूछा गया है कि बताओ कि हारने वाले उम्मीदवार को वोट कितने मिलते हैं, मतलब टोटल वोट से, तो टोटल वोट कितने हमारे, परसेंटेज कैसे निकालते हैं, परसेंटेज हो जाएगा वोट मिले हैं जितने वोट पोल मतलब वोट मिले हैं upon total vote into hundred. तो कैसे निकालेंगे, टोटल मिले कितने हैं वोट इसको, इसको वोट मिलते हैं साढ़े छः सौ, टोटल वोट कितने हैं दो हज़ार, परसेंटेज निकालेंगे सौ का गुणा करेंगे, तीन जीरो खत्म हो जाएंगे, बासठ का करेंगे साढ़े बत्तीस परसेंट। कितने वोट मिलते हैं साढ़े बत्तीस प्रतिशत इसको वोट मिलते हैं, ऑप्शन नंबर पहला। आगे बढ़ते हैं, two candidate are in the ratio of five to nine, two numbers होगा वहाँ पे, their LCM is four hundred five, find the number, ठीक है।
यहाँ पर है दो, two numbers are in the ratio, दो नंबर पाँच और नौ के अनुपात में है। Their LCM is four zero five, find the number. LCM और एचसीएफ होता क्या? एलसीएम देखो होता लीस्ट कॉमन मल्टीपल और एचसीएफ होता हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल। अगर एचसीएफ निकल आए किसी नंबर का, उसके बाद जो दो नंबर बचते हैं ए और बी, वो आपस में क्या होते हैं? को प्राइम। देखो ये नंबर भी को प्राइम, तो मान लेते हैं इसका एचसीएफ भी एक्स। तो टू, दो नंबर का रेशियो कितना दिया गया है? Two numbers, number A and is to B ratio दिया गया है पाँच, इसको हम नंबर मान लेते हैं एक्स, पाँच एक्स इंटू पाँच एक्स और नौ एक्स, दो नंबर कितने हो गए? पाँच एक्स और नौ एक्स, ठीक है। और एच सी एफ क्या होता है? एच सी एफ हमारा क्या होता है? अगर कॉमन पार्ट निकल आए, देखो एक्स और एक्स दोनों कॉमन है, कॉमन पार्ट निकल आए, उनके बाद इनके बीच जो एच सी एफ बचना चाहिए यानी कि वो को प्राइम होने चाहिए, तो वो को प्राइम हो जाते हैं। तो हमारा एच सी एफ भी क्या होगा? हमारा एच सी एफ भी यहाँ पर एक्स होगा। और हमें क्या पता नहीं, जब प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर बराबर H C F into L C M, यहाँ लगा देंगे H C F into L C M बराबर product of two number, first number into second number. H C F हमको दिया गया एक्स निकल, और एल सी एम कितना है हमारा? एल सी एम हमारा दिया गया चार सौ पाँच यूनिट बराबर दिया गया प्रोडक्ट ऑफ पाँच, five x into nine x कर देंगे। हम इसको एक्स से एक एक्स कट जाएगा, इधर हम पाँच से डिवाइड करेंगे, पन चालीस, पाँच एकम पाँच इक्यासी, नौ से काटेंगे नौ, एक्स की वैल्यू कितनी निकल कर आई? एक्स की वैल्यू हमारे पास निकल कर आई नौ। तो पूछी दोनों संख्याएँ क्या हैं? अब भाई एक संख्या है पाँच एक्स यानी नौ, एक्स की वैल्यू नौ पैंतालीस, दूसरी संख्या क्या हो जाएगी इक्यासी, तो दो नंबर्स क्या हो जाएँगे forty five and eighty one. आगे बढ़ते हैं। A person went to a place at a speed of twenty kilometre and came back at a speed of thirty kilometre during this journey. If the time taken is two hour, determine the distance that place. कह रहा है एक व्यक्ति बीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक स्थान पर जाता है और तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से वापस आता है। इस यात्रा के दौरान यदि लिया गया समय दो घंटे है तो उस स्थान की दूरी ज्ञात कीजिए। देखो भाई कह रहा है कि एक व्यक्ति जाता है एक पॉइंट बी, ए से मान लो बी जाता है, जब जाता है तो बीस किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जाता है और आता है तब कितने की स्पीड से आता है, आता है तब वो आता है तीस किलोमीटर की स्पीड। तो यहाँ से हम एवरेज स्पीड निकालेंगे। एवरेज स्पीड क्या होता है? एवरेज स्पीड होती है हमारी two into S one S two upon S one plus S two, ठीक है। तो एवरेज स्पीड कितनी निकल कर आएगी? एवरेज स्पीड निकल कर आएगी हमारी <clears throat> average speed हो गई। और अगर हमें टाइम निकालना हो, मतलब डिस्टेंस निकालना, डिस्टेंस बराबर क्या होता है? स्पीड इंटू टाइम। तो डिस्टेंस कितनी निकल कर आएगी? डिस्टेंस हमारी निकल कर आएगी two into S one S two upon S one plus S two into T. लेकिन जो डिस्टेंस है ये, वो डिस्टेंस यहाँ से टू डी की निकल कर आएगी, क्योंकि ए से बी जाएँगे और फिर बी से ए, ये एवरेज स्पीड है ना। तो डिस्टेंस अगर हम देखो दोनों डिस्टेंस बराबर हैं, अगर हम डिस्टेंस प्रॉपर निकालना चाहें इसका हम कर देंगे डी बाई टू और डी बाई टू, तो डिस्टेंस का सीधा सा फॉर्मूला यहाँ से निकल कर आ जाएगा, डिस्टेंस का सीधा सा फॉर्मूला निकल कर आ जाएगा S one into S two upon S one plus S two into T, ठीक, टोटल टाइम टेकन। अब यहीं से वैल्यू पुट कर दो, एस वन की स्पीड क्या है बीस, तो वैल्यू पुट करेंगे तो डिस्टेंस सीधा सीधा निकल कर बीस इंटू एस टू की वैल्यू है तीस, और S one plus S two क्या है, S one plus S two बीस तीस पचास, ठीक है, और टाइम ले रहा है दो घंटे, कितना? दो घंटे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, पाँच चौको बीस, ठीक है, पाँच चौको बीस, चार तिया बारह, दूनी चौबीस, टोटल डिस्टेंस कितनी निकल कर आई ट्वेंटी फोर किलोमीटर, एक ए से बी तक की डिस्टेंस निकल आएगी twenty four kilometre, option number तीसरा। आगे बढ़ते हैं। अब bank compounded interest of half yearly at the rate of five percent per annum if a customer deposit the principal of each rupees sixty hundred in a year from one January to one July, then the compound interest after year. देखो बोल रहा है एक बैंक अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज पाँच परसेंट प्रतिवर्ष की दर से संयोजित करता है। यदि कोई ग्राहक एक जनवरी से एक जुलाई तक एक वर्ष में प्रत्येक सोलह सौ रुपये का मूलधन जमा करता है तो एक वर्ष के बाद चक्रवृद्धि ब्याज बताइए। अगर rate of interest per annum हमारा पाँच परसेंट है, कितना? पाँच परसेंट, तो बताओ कि जो हाफ ईयरली के लिए रेट कितना हो जाएगा? ढाई परसेंट। कितना? ढाई, क्योंकि जब रेट हमारा एक साल के लिए बारह महीने के लिए पाँच परसेंट है, जब टाइम को आधा करेंगे तो रेट भी हमारा आधा हो जाएगा, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा? ढाई परसेंट। ठीक, ढाई परसेंट इंटरेस्ट हो गया। अब कह रहा है कि अब कंडीशन समझो, यहाँ पर जो ईच प्रत्येक वर्ष मतलब प्रत्येक लिखा है तो प्रत्येक सोलह हजार रुपये, तो वो यहाँ पर साइकिल्स बनेंगी तीन। कैसे? अब देख तो जब पहले महीने में जब जमा करता है, देखो साइकिल बनती है छः छः महीने की दो, अगर हम हाफ ईयरली कंपाउंड करते ठीक, पहले महीने उसको उसने सोलह सौ रुपये जमा किया, ठीक है, और एक साल बाद ब्याज मिलेगा, एक साल बाद ब्याज मिलेगा तो उसको दो बार मतलब टू साइकिल कंप्लीट करेंगे। लेकिन वो कह रहा है प्रत्येक छः महीने, एक जुलाई से एक जनवरी से एक जनवरी से एक जुलाई कितना समय होता है? छः महीने का समय होता है। कितना? छः महीने का, ठीक है। तो छः महीने के लिए उसने सोलह सौ रुपये, फिर अगले छः महीने भी सोलह सौ रुपये डिपॉजिट करता है, अगले छः महीने भी सोलह सौ रुपये डिपॉजिट करता है, तो सोलह सौ रुपये इसको मिलेंगे छः महीने का ब्याज। तो अब देखो रेट हमारा क्या रहेगा? ढाई परसेंट। ढाई परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है? एक बटे चालीस, एक बटे चालीस होती, मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या हो जाएगा एक साल का? इकतालीस बटे चालीस। कितना? इकतालीस बटे चालीस, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट पहली साल, पहली बार के लिए, ये दूसरी बार, तो टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा?
तो सोलह सौ पे दो बार रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा पहले, तो सोलह सौ पे दो, इसका कितना हो जाएगा सोलह सौ का, अगर हम दो बार रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेंगे, पहली छः महीने के लिए लगेगा इकतालीस बटे चालीस, कितना इकतालीस बटे, फिर अगले छः महीने के लिए इस पूरे अमाउंट पर, क्योंकि जो दूसरी साल के लिए जो प्रिंसिपल वो पहला जो पहली साल का अमाउंट होता है वो दूसरी साल के लिए होता है प्रिंसिपल, यानी कि अब जो ब्याज लगेगा अगले छः महीने के लिए वो इस पर लगेगा, यानी कि कितना लगेगा इकतालीस बटे चालीस, इससे इससे खत्म हो जाएगा। तो इसको ब्याज टोटल अमाउंट कितना हो गया सोलह सौ इक्कीस रुपये, यानी कि सोलह सौ रुपये जमा किए तो इक्कीस रुपये इसको इक्यासी रुपये सारी इसको ब्याज मिल गया। अब इसके बाद अब जो ये सोलह सौ है इस पे छः महीने का ब्याज और लगेगा, इस पे छः महीने का ब्याज और लगेगा, तो सोलह सौ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, सोलह सौ का रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमारा कितना इकतालीस बटे चालीस, कितना इकतालीस बटे चालीस, यानी छः, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चालीस से काटेंगे चालीस, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा सोलह सौ चालीस रुपये। यहाँ पर ब्याज कितना मिलता है चालीस रुपये। अब बताओ टोटल ब्याज कितना हो गया, टोटल ब्याज अगर हम जोड़ें, पहले मिलता है इक्यासी रुपये और चालीस रुपये कितना हो गया एक सौ इक्कीस रुपये, टोटल ब्याज कितना मिलेगा एक सौ इक्कीस रुपये। उम्मीद करते हैं ये सवाल समझ में आया होगा आपको। आगे देखते हैं, at a certain rate of interest per annum the difference between the compound interest compounding annually and the simple interest on पाँच हज़ार रुपये for two year is seventy two, the rate of interest per annum. एक निश्चित वार्षिक ब्याज दर पर वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज और दो वर्ष के लिए पाँच हज़ार रुपये पर साधारण ब्याज के बीच का अंतर यहाँ पर सेवेंटी टू है, तो अर्धवार्षिक ब्याज दर बताइए। ठीक है, हम लोग जानते हैं C I minus S I for two year का सीधा सीधा फॉर्मूला होता है principal into R square upon hundred. क्या होता है आर स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, आर स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, ठीक। तो <clears throat> क्या होता है, तो रेट हमारा कितना निकल कर आएगा, देखो थर्टी रेट डिफरेंस कितना दिया गया है हमको, दो साल के सी आई और एस आई का डिफरेंस दिया गया सेवेंटी टू, कितना सेवेंटी टू, और प्रिंसिपल हमको दिया गया पाँच हज़ार रुपया, कितना पाँच हज़ार रुपया, ठीक है। और ये आर परसेंट ही होता है, बेसिकली ये आर अपॉन हम लिख देते हैं, ये आर परसेंट होता है, जो अगर हम डिवाइड हटाएंगे तो सीधा यहाँ से निकल कर आएगा परसेंट, ठीक है। तो आर परसेंट <clears throat> अब इसका हम करेंगे क्या, इसको हम काटेंगे thirty six upon twenty five hundred, कितना ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। अब बताओ thirty six upon twenty five hundred दो साल के लिए, देखो अब ये बचा क्या है यहाँ पर, यहाँ पर बचा है आर, आर परसेंट का स्क्वायर, क्या बचा आर परसेंट का स्क्वायर। तो हम इधर स्क्वायर हटाएंगे, दोनों तरफ स्क्वायर रूट करेंगे तो वन बाई टू, तो आर का भी आर परसेंट की वैल्यू कितनी निकल आएगी सिक्स अपॉन सिक्स अपॉन पचास, कितनी? सिक्स अपॉन पचास, यानी कि अगर पचास पर, पचास के लिए <clears throat> पचास परसेंट के लिए देखो तो ब्याज लग रहा है छः परसेंट, तो सौ परसेंट के लिए सौ पे कितना ब्याज लगेगा? पचास पे अगर छः रुपये का ब्याज लग रहा है तो सौ पे लगेगा बारह रुपये, यानी सौ पे बारह यानी कि बारह परसेंट ब्याज कितना हो जाएगा? बारह परसेंट। अगर हम छः बटे पचास जो निकल कर आ रहा है छः बटे पचास, अगर हम <clears throat> जो रेट निकल कर आ रहा है छः बटे पचास, इसको हम परसेंट में चेंज करेंगे, सौ का करेंगे गुणाएँ पचास दूनी यानी कि बारह प्रतिशत। कितना प्रतिशत का ब्याज लग रहा है इस पर? बारह प्रतिशत का। आगे बढ़ते हैं। The average weight of 45 student of a school is 55 kilogram. If the weight of the teacher included, the average weight rises 300 gram. Find the weight of the teacher. कह रहा है कि 45 स्टूडेंट है क्लास में, इनका एवरेज वजन दिया गया है 55 किलोग्राम। कितना? 55 किलोग्राम। कह रहा है कि जब टीचर को इंक्लूड कर दिया जाता है, मतलब 46 लोग हो जाते हैं, तो एवरेज बढ़ जाता है 55 प्लस 300 ग्राम। ठीक है, 55 प्लस 300 ग्राम हो जाता है। बोला बताओ तो शिक्षक का वजन कितना हो? देखो भाई एवरेज तो बराबर ही होता, अब शिक्षक का भी वजन 55 होगा तो टीचर स्टूडेंट का भी एवरेज वजन टीचर, यानी शिक्षक का 55 किलो वजन तो होगा ही। ठीक, अब ज़्यादा कितना होगा? जो 300 ग्राम वजन बढ़ा था एवरेज का, वो किसकी वजह से बढ़ा था? वो टीचर के आने की वजह से बढ़ा था। अगर भाई टीचर के आने से बढ़ा था, कितने लोगों में बांटा गया था? वो 46 लोगों में बांटा, यानी कि टोटल वजन था कितना जो बांटा गया था 46 लोगों में। तो अगर एवरेज क्या होता है, एक यूनिट का काम होता है ना, तो तीन सौ ग्राम को देखेंगे छियालीस में मल्टीप्लाई करके कितना वजन था जो छियालीस लोगों में बांटा गया था, इसका मल्टीप्लाई करेंगे इसमें हो जाएगा डबल जीरो तो रहेंगे ही, छतियाँ अठारह, कैरी ओवर वन, <clears throat> तीन चौको बारह एक तेरह, कितना तेरह। अब ठीक है तेरह हजार आठ सौ ग्राम, ये कितना तेरह हजार, इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हो जाएगा तेरह पॉइंट आठ किलोग्राम। कितना तेरह पॉइंट आठ किलोग्राम, यानी कि जो टीचर का तेरह पॉइंट आठ किलोग्राम वजन था, ये बचे हुए स्टूडेंट जो थे छियालीस लोग हो गए थे एवरेज में बढ़ने के बाद, इसमें बराबर बराबर बांटने पर तीन सौ ग्राम एवरेज बढ़ता है, यानी कि जो ये वजन है वो स्टूडेंट के एवरेज से ज़्यादा है, यानी कि कितना ज़्यादा है तेरह पॉइंट आठ। तो टीचर का एवरेज वेट कितना हो जाएगा, इसको जोड़ देंगे sixty eight point eight kilogram, कितना sixty eight point eight kilogram teacher का वजन हो जाएगा हमारा। Raj take twice as much time as Sanjay and thrice as much time Ronak to finish a piece of work. If Sanjay can do a work in 6 days, then in how many days all three together can finish the same work? <clears throat> कह रहा है कि राज जो है, राज टाइम लेता है संजय से दोगुना और तीन गुना लेता है रौनक से, यानी कि मान लो रौनक टाइम लेता है एक यूनिट, एक दिन में काम कर लेता है, तो राज कितने दिन में करेगा, तीन दिन में, ठीक है। लेकिन संजय से दो गुना समय लेता है, तो संजय को मान लो तीन यूनिट, और ये मान लो संजय से दो गुना लेता है <clears throat> संजय से दो गुना समय लेता है, संजय से दो गुना समय लेता है और रौनक से लेता है तीन गुना, यानी कि रौनक काम करता है दो दिन में, ठीक है। या तो इसको ऐसे मानो या फिर हम इसको <clears throat> Raj take twice as much time Sanjay, Raj, Sanjay और रौनक है यहाँ पर, ठीक है। राज लेता है दो गुना समय किससे? संजय से, दो गुना समय लेता है संजय से, दो और एक, ठीक है। अब और रौनक से लेता है तीन गुना समय, रौनक से लेगा तीन गुना समय, ठीक। अब हम इसको बैलेंस करेंगे तो जब बैलेंस करेंगे तो क्या आएगा, देखो राज जो काम करेगा वो कितनी देर में करेगा, छः दिन में, छः दिन में करेगा काम। और जो रौनक करेगा वो करेगा हमारा <clears throat> रौनक करेगा वो दो दिन में करेगा और संजय करेगा तीन दिन में। तो रेशियो क्या हो जाएगा, रौनक, संजय और रोहन, राज और संजय और रौनक का जो रेशियो हो जाएगा काम करने का टाइम का, वो हो जाएगा छः तीन दो। क्या हो जाएगा, छः तीन दो, छः तीन और दो, क्या हो जाएगा, छः तीन और दो, ठीक। जब हम लोग जानते हैं जब टोटल काम हमारा बराबर होता है, क्या काम हमारा जो वर्क होता है वो हमारा बराबर होता है, ठीक, कांस्टेंट होता है, तो इफिशियंसी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है टाइम। जब भाई टाइम का रेशियो ये दिएगा तो इफिशियंसी क्या क्या हो जाएगा, one upon six, one upon three और वन अपॉन टू। इनका हम एलसीएम लेके तो कर देंगे, एलसीएम तीन दो छः, तो इफिशियंसी का रेशियो हमारा यहाँ से निकल गया, हम सब में छः का मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि हमें बनाना है फ्रैक्शन से, फ्रैक्शन को ख़त्म करना, तो हमने छः का मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारी जो इफिशियंसी आएगी वो एक दो और कितनी आएगी, एक दो और एक बटे दो तीन, एक बटे ठीक, इतनी इफिशियंसी आएगी हमारी, ठीक है। अब कह रहा है कि क्या <clears throat> जो र-, जो संजय है वो छः दिन में काम कर लेता है, कितने, छः दिन में काम कर लेता है, यानी कि छः दिन में काम कर लेता है। तीन की वैल्यू अगर छः दी गई है, <clears throat> छः दिन में काम कर लेता है तो दो की इफिशियंसी से अगर छः दिन में काम करेगा टोटल वर्क कितना हो जाएगा, दो की इफिशियंसी से अगर छः दिन में काम करेगा टोटल वर्क हो जाएगा बारह। अब बोला गया सब लोग मिलकर काम करें तो सब लोगों की इफिशियंसी कितनी है, तीन, तीन दो पाँच एक छः की इफिशियंसी से करें कितना समय लगेगा, दो दिन, कितना समय लगेगा, दो दिन। ऑप्शन नंबर पहला। आगे बढ़ते हैं। Allowing a 15% and 16% successive discount, the selling price of article become पचानवे सौ अट्ठासी the mark price. कह रहा है कि दो सक्सेसिव डिस्काउंट लगाता है, पंद्रह परसेंट और सोलह परसेंट, तो पहला डिस्काउंट कितना है, पंद्रह परसेंट, यानी कि ए हमारा पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देता है। फिर उसका दूसरा डिस्काउंट है हमारे पास माइनस सिक्स परसेंट का। अब जो चीज़ बेचता है एमआरपी से, एमआरपी से वो कितने <clears throat> MRP हमारे पास मान लो सौ परसेंट थी, सौ परसेंट, अब वो चीज़ बेचेगा वो कि-, कितने बेच रहा है, पचानवे सौ अट्ठासी रुपये में बेच रहा है, तो कितना परसेंट नेट इफेक्टिव निकालेंगे। नेट इफेक्टिव अगर हम निकालते सक्सेसिव तो कितना होता है, A plus B plus A B upon hundred, ये होता है हमारा नेट इफेक्टिव सक्सेसिव निकालने का फॉर्मूला। तो ए की वैल्यू रखेंगे माइनस पंद्रह माइनस सिक्स माइनस वन हो जाएगा प्लस पंद्रह जिका नब्बे, नब्बे बटे सौ ठीक, अब भाई <clears throat> इसको देखते हैं तो बीस बटे एक आएगा। कितना? बीस बटे एक परसेंट अगर इसको डिस्काउंट दे रहा है, कितना? बीस बटे एक परसेंट अगर डिस्काउंट दे दिया, इसके पास सौ परसेंट चीज़ थी, इसने बीस बीस पॉइंट एक परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। अब इसके पास चीज़ बची कितनी है? अब इसके पास चीज़ बची seventy nine point nine percent, यानी कि जो अब जो बेच रहा है वो बेच रहा है seventy nine point nine percent पर बेच रहा है। सेलिंग प्राइस है इसका सौ परसेंट से, सेलिंग प्राइस की वैल्यू कितनी दी गई हमको? दी गई नाइन्टी फाइव एट्टी एट। जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो लगभग 120 टाइम जाएगा, यानी कि अगर एक परसेंट की वैल्यू यहाँ से निकल कर आएगी कितनी? 120, तो हम 100 परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी हो जाएगी? 100 परसेंट की वैल्यू हो जाएगी हमारी बारह हज़ार। कितनी? तो एम आर पी ऑफ the कितना था? एम आर पी था हमारा कितना? बारह हज़ार। ऑप्शन नंबर तीसरा। आगे बढ़ते हैं। A can complete a two fifth of work in 12 days and B can complete 7 by 8th part of the same work in 21 days. Find a number of days in which A and B together can complete the work. कह रहा है ए किसी काम को, ए किसी काम का दो बटे पाँच हिस्सा, दो बटे पाँच हिस्सा कितने दिनों में पूरा करता है? बारह दिनों में। तो भाई दो बटे पाँच अगर बारह दिनों में करता है तो पूरा कितने दिनों में करेगा? तो इसका कर देंगे इसके बराबर, तो इस, देखो दो से काटेंगे छः और इसका मल्टीप्लाई, यानी कि जो पूरा वर्क करेगा ए वो करेगा तीस दिन में करेगा। दो बटे पाँच अगर छः बारह दिन में करता है तो पूरा कितने दिन में करेगा? तीस दिन में करेगा। सिमिलरली बी काम अगर सात बटे आठ है वो करता है इक्कीस दिन में करता है, इक्कीस दिन में करता है, ठीक है। तो बताओ पूरा कितने में करेगा? आठ आठ का मल्टी, तो इसका देखें सात से काटेंगे, अगर इस सात बटे आठ की वैल्यू इक्कीस है तो एक मतलब टोटल काम हमारा एक होता है ना, तो एक की वैल्यू निकालेंगे तो मतलब सात से तिया इक्कीस, पूरा काम करेगा चौबीस दिन में, आठ तिया चौबीस, कितने दिन में? चौबीस दिन में करेगा, ठीक है। अब बोला गया है कि बताओ find a number of days in which A and B together can complete the work. बोला ए और बी कितने दिनों में साथ मिलकर काम कर सक करेंगे पूरा। तो जब हमने बताया टाइम का दिया जाए, हमको टाइम दिया जाए तो हम टोटल वर्क कैसे एज्यूम करते हैं? इनका एलसीएम एज्यूम करते हैं। टोटल वर्क हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे? चौबीस और तीस का एलसीएम, ठीक। देखो छः पंचे तीस होता है और छः चौको चौबीस होता है, तो कितना हो छः पंचे तीस चौको एक सौ बीस, टोटल वर्क कितना मानेंगे? एक सौ बीस। अब तो एक ही इफिशियंसी देखो, जब इफिशियंसी बराबर क्या होता है? वर्क अपॉन टाइम, यानी कि क्षमता बराबर होता है कार्य अपॉन समय। तो ए की इफिशियंसी चार यूनिट हो जाएगी और बी की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी? पाँच। अब पूछा गया है कि दोनों मिलकर देखो टाइम बराबर क्या होता है? टाइम बराबर होता है वर्क अपॉन इफिशियंसी। जब दोनों मिलकर काम करेंगे तो दोनों मिलकर दोनों मिलकर इफिशियंसी कितनी हो जाएगी? पाँच और चार नौ। काम कितना? 120 यूनिट का काम है, नौ की इफिशियंसी से करेंगे तो कितने कितने दिनों में कर पाएंगे? देखो तीन से काटेंगे चालीस बटे तीन, चालीस बटे तीन दिन। कितने दिनों में करेंगे? चालीस बटे तीन दिन, ऑप्शन नंबर तीसरा। आगे बढ़ते हैं। A fifteen percent of forty percent of a number is तीस, then what is a number. बोला गया है कि यदि पंद्रह परसेंट ऑफ चालीस परसेंट ऑफ संख्या का तीस है तो वह संख्या क्या है। मान आपके पास मान लेते संख्या आपकी x है, x का पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है? तीन बटे पाँच। फ्रैक्शन वैल्यू यहाँ पे सीधा रखो, पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू देखो कैसे निकालते हैं फ्रैक्शन वैल्यू, पंद्रह परसेंट हटाएंगे सौ आ जाएगा नीचे, ठीक। अब इसको सिंप्लीफाई कर दो, यही इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है, पाँच तिया पंद्रह और पाँच बीस हम, तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन बटे बीस, ठीक। अब बोला गया इसका चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट की सिमिलरली फ्रैक्शन वैल्यू चालीस परसेंट हटाएंगे सौ करेंगे, यानी कि काटेंगे बीस दूनी चालीस, बीस पर, यानी कि क्या हो जाएगी दो बटे पाँच, एक की बराबर है किसके? तीस के। तो यहाँ से हम x की वैल्यू नहीं निकाल सकते। देखो तीन दूनी छः, छः पंचे तीस, बीस पंचे कितना हो सौ, x बराबर इधर हो जाए चला जाएगा तो हो जाएगा मल्टीप्लाई, यानी कि x की जो संख्या है वो कितनी है पाँच सौ। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन कौन सा हो जाएगा और ऑप्शन हो जाएगा चौथा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, What is the greatest possible length to of a scale to measure exactly the following feet? 15 feet, 12 feet 9 inches, 16 feet 3 inches and 23 feet 6 inches. कह रहा है कि बताओ ऐसी सबसे लंबी, तो ग्रेटेस्ट बोला गया, जब कभी भी ग्रेटेस्ट हाईएस्ट बोला जाए वहाँ क्या कुछ नहीं करना, सीधा एल एच सी एफ ले लो। तो सबसे पहले इनको एक क्वांटिटी में कन्वर्ट करेंगे, तो 15 फीट, देखो 15 फीट दिया गया है, ठीक है, ठीक। उसके बाद बोला गया दूसरी है 12 फीट एट नौ इंचेस, 16 फीट 3 इंचेस और 23 फीट 6 इंचेस। अब एक फीट में कितना इंच होता है? एक फीट में होता है 12 इंच। तो इसको सबको कन्वर्ट करेंगे इंचेस में। इसको हम अगर एक फीट में 12 इंच होता है तो 15 फीट में कितना हो जाएगा? बारह इंटू पंद्रह एक सौ अस्सी इंचेस, ठीक है, एक सौ अस्सी इंच। अब ये सब इंच में कन्वर्ट हो जाएंगे, बारह बारह एक सौ चौवालीस, क्योंकि एक फीट में होता बारह फीट बारह इंच, तो बारह बारह एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस में अगर हम नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ तिरपन इंच, कितना? एक सौ तिरपन इंच। सिमिलरली सोलह फीट, सोलह को मल्टीप्लाई करेंगे बारह से कितना हो जाएगा? बारह चौको अड़तालीस, कितना होता है? सोलह इंटू बारह, बारह दूनी चौबीस, सॉरी बारह छिंग बहत्तर, बारह छिंग बहत्तर और बारह एकम बारह, एक सौ बानवे, एक सौ बानवे इसमें जोड़ेंगे एक सौ पचानवे इंच, कितना हो जाएगा? एक सौ पचानवे इंच। और इसको जब हम करेंगे तो कितना हो जाएगा? यहाँ से हो जाएगा हमारा छतियाँ अठारह, अठारह नहीं सॉरी बारह तिया छत्तीस, ठीक है, बारह तिया छत्तीस और हो जाएगा कितना? बारह तिया छत्तीस करीब बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और तीन सत्तर, दो सौ छिहत्तर। यहाँ से हो जाएगा हमारा छः, इसमें और ऐड करेंगे छः, ये दो सौ बयासी, कितना हो जाएगा? दो सौ बयासी।
दो सौ बयासी इंच, ठीक है। जब हम इसका एलसीएम देखो, एलसीएम लेंगे यहाँ पर डिफरेंस मेथड से, सबसे आसान होता है। तो सबसे इन दोनों के बीच डिफरेंस देखते हैं कितना है हमारा। इन दोनों के बीच अगर हम डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ से निकल कर आएगा हमारा 27। इधर हम लोग देखेंगे क्या, <clears throat> इधर हम डिफरेंस देखते हैं, डिफरेंस देखेंगे तो यहाँ पर कितना निकल कर आएगा, आ, इधर पाँच में जाएगा दो और इधर हो जाएगा कितना <clears throat> बयालीस, बयालीस आ जाएगा। इन दोनों के बीच डिफरेंस देखते हैं तो कितना मिलता है हमको, उधर 82 87, कितना 87। अब हम आपस में इन दोनों के बीच डिफरेंस देखते हैं, इन दोनों के बीच डिफरेंस देखेंगे तो हमको मिलेगा 15 का डिफरेंस, यानी कि 15। अब भाई ऑप्शन मैच करो, आगे नहीं जाने। अब देखो 15 इंचेस आ रहा है, 15 इंचेस या तो 15 इंच होगा इसका या इसका कोई मल्टीपल होगा। देखो 15 इंच कहीं दिख रहा नहीं दिख रहा, इसका मल्टीपल 3 इंचेस। तो हमारा जो एच सी एफ सबसे लॉन्गेस्ट स्केल होगी जिससे मेजर करेंगे वो हमारी 3 इंच होगी। क्या होगी? 3 इंच, ऑप्शन नंबर चौथा। आगे बढ़ते, Veer buys 200 guavas for 1800। Some of these guavas are rotten and are thrown away. He sell the remaining guavas at 14 रुपए each and make the profit of 230 रुपया। The percentage of the guavas of thrown away. कह रहा है कि वीर 200 गुआवा खरीदता है, टोटल नंबर ऑफ गुआवा कितने हैं, जो टोटल गुआवा हैं वो कितने खरीदता है, 200। कितने में खरीदता है, टोटल रुपीस खर्चा करता है 1800। कितने, 1800 रुपए में 20 गुआवा, ठीक। लेकिन क्या करता है, कुछ गुआवा होते हैं वो सड़ जाते हैं, लेकिन जब वो बेचता है तो चौ-, चौदह रुपए का एक गुआवा बेचता है। अगर हम देखें यहाँ से टोटल गुआवा तो खरीदता कितने का, पर गुआवा रेट जो आएगा हमारा जब दो सौ नौ रुपये, ठीक है, लेकिन जब बेचता है वो चौदह रुपये में बेचता है, चौदह रुपये में, लेकिन प्रॉफिट कितना कमाता है, 230। अगर भाई अठारह सौ रुपये खरीदा, 230 प्रॉफिट कमाया, तो बेचा कितने का है, वो बेचा है <clears throat> दो हज़ार तीस रुपये में। दो हज़ार तीस रुपये में सारे बेचा है, लेकिन बेचा किस रेट से, चौदह रुपये का। तो बताओ चौदह रुपये में दो हज़ार तीस कितने गुआवा बेचा, ये निकाल लो। और पूछा गया कि सड़े हुए गुआवाओं की परसेंटेज कितना है, तो यहाँ पे हमें पता चल जाएगा उसने जो बेचे हैं गुआवा वो कितने आ जाएंगे। तो सोल्ड यहाँ पे आ जाएगा, सोल्ड गुआवा, सोल्ड गुआवा आ जाएंगे। टोटल गुआवा ये सोल्ड गुआवा निकल कर आएंगे। जब चौदह रुपये का एक गुआवा बेच रहे, दो सौ तीस रुपये का प्रॉफिट कमा रहे, यानी कि अठारह सौ रुपये हमने खरीदे थे, 230 का प्रॉफिट कमाया, कितने में बेचे सारे, दो हज़ार तीस में, दो हज़ार तीस में कितने रुपए से, चौदह रुपये के। जब इसको हम निकालेंगे तो आएगा चौदह एकम चौदह कि बचा छः, चौदह चौको छप्पन, चौदह चौको छप्पन, <clears throat> अब कितना बचा छप्पन चार और चौदह पाँच सत्तर, यानी कि एक सौ पैंतालीस गुआवा बेचता है। 145 अगर गुआवा बेचता है तो टोटल गुआवा इसकी थी दो है, दो सौ। जब 45 बेचता है तो सड़ के फेंके कितनी थी इसने, जो सड़ गए तो वही तो फेंके थे, यानी 55 फेंके थे। तो थ्रोन गुआवास निकल कर आ गए कितने, थ्रोन गुआवास निकल कर आ गए हमारे 55 गुआवा, ठीक। 55 गुआवा निकल, अब परसेंटेज पूछा तो परसेंटेज किससे कंपेयर करेंगे, टोटल गुआवा से करेंगे। टोटल गुआवा हमारे कितने थे, 200, तो हम 200 से परसेंटेज को कैलकुलेट कर देखेंगे तो परसेंटेज इंटू सौ का सौ से डबल जीरो खत्म हो जाएँगे, पचपन का इसके कारण साढ़े सत्ताईस प्रतिशत इसने गुआवा को फेंक दिया था, उसके बावजूद भी ये दो सौ तीस रुपये का प्रॉफिट कमा लेता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर पहला। आगे बढ़ते, diameter of a base of a right circular cylinder is 56 centimetre and its height is 18 centimetre, the area of the curve surface area of cylinder पूछा गया है। डायमीटर की वैल्यू दी गई डायमीटर ऑफ सिलेंडर, यानी कि हमको दिया गया है व्यास, व्यास दिया गया कितना, व्यास दिया गया है बेलन का कितना दिया गया है ट्वेंटी फिफ्टी एक सिक्स फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो हमारी त्रिज्या क्या हो, यानी कि रेडियस हो जाएगी, जो रेडियस होती है वो हमारी क्या होती है डायमीटर की आधी। तो रेडियस क्या हो जाएगी हमारी 28 सेंटीमीटर, कितनी 28 सेंटीमीटर। और हमको हाइट यानी कि ऊंचाई दिया गया कितना 18 सेंटीमीटर। और पूछा क्या गया है curve surface area of cylinder, यानी कि <clears throat> हमसे पूछा गया है क्या बेलन का वक्र सतह के मतलब वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा गया है C S A of cylinder. तो C S A of cylinder क्या होता है टू पाई आर एच होता है। ठीक है, two into twenty two upon seven twenty two upon seven into R की वैल्यू कितनी दी गई, आर की वैल्यू हमको यहाँ पर ट्वेंटी एट दी गई है और <clears throat> एच दिया गया हमको अठारह। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे सात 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 चौको अट्ठाईस, ठीक है, बाईस चौको अट्ठासी, अठारह दूनी छत्तीस, इसका मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स। ठीक है, या तो आप इसमें स्प्लिट से करके मल्टीप्लाई कर लो, अठारह इंटू तीस करो, फिर उसके बाद उसके छः का करो आठ में, उसके बाद छः इंटू आठ करो, या फिर दो मल्-, दो नंबर्स का मल्टीप्लाई करना। देखो कैसे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, आठ छः अड़तालीस, यूनिट डिजिट हमारा आठ आएगा। तो यहाँ पे सब यूनिट डिजिट आठ है तो कोई बात ही नहीं बनती यूनिट डिजिट से। आपस में मल्टीप्लाई करते हैं इसमें, आठ छः अड़तालीस कैरी ओवर फोर है, आठ तिया चौबीस, ठीक, आठ छः अड़तालीस। जब हम इस सबको जोड़ेंगे चार चार आठ, आठ आठ सोलह, ठीक, अब हमारा आठ से पहले छः आएगा, ऐसा किसमें है, ऑप्शन एलिमिनेट करो, ये भी नहीं हो सकता है, और अब बचे हुए ती-, दो ऑप्शन हो सकते हैं। ठीक है, अब बचा कितना है हमारे पास, <clears throat> कितना बचा, चार दो छः बचा है, कितना बचा, छः, छः बचा है, नहीं छः चार चार आठ, आठ सोलह, छः सात बचा है, कितना सात, आठ तिया चौबीस, चौबीस में <clears throat> चौबीस में सात जोड़ेंगे कितना हो जाएगा इकतीस, कितना इकतीस, जो हमारा एरिया निकल कर आएगा वो कितना निकल कर इकतीस सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर, कितना इकतीस सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ऑप्शन नंबर तीसरा। आगे बढ़ते हैं, successive discount of ten percent, fifteen percent, twenty percent amount to a single discount of, कह रहा है कि दस परसेंट, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट का एक क्रमिक छूट दी जाती है, क्रमिक। तो बताओ एकल छूट क्या होगी, हम सक्सेसिव निकालना है। सक्सेसिव कैसे निकालते हैं, जब तीन, तीन दिया जाए तो उस तीन का होता है A plus B plus C, net effect, successive net effective निकालते कैसे, नेट इफेक्टिव निकलेगा A plus B plus A B plus B C plus C A upon hundred Mine plus A B C upon ten thousand, ये होता है फॉर्मूला नेट निकालने का। तो ये डिस्काउंट है, ये सब माइनस में होंगे, क्या होंगे? माइनस में, ठीक है। तो माइनस दस, माइनस पंद्रह और माइनस बीस इधर हो जाएंगे। देखो यहाँ तो प्लस हो जाएगा, क्यों? माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर जाएगा प्लस, ठीक है, प्लस। अब देखो दस का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे डेढ़ सौ, पंद्रह का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ, प्लस दो सौ, बीस का मल्टीप्लाई करेंगे दस में दो सौ अपॉन सौ, क्या हो जाएगा? अपॉन सौ, ठीक है। अब प्लस करेंगे, अब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ हो गया, तीन हज़ार, तीन हज़ार बटे दस हज़ार। अब जो निकल कर आएगा ये नेट इफेक्टिव निकल कर आएगा, यानी कि जब इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? <clears throat> बीस, बीस दस तीस, तीस पैंतालीस, माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है, प्लस, और जब इसको देख जोड़ते हैं कितना, तीन दो पाँच, पाँच साढ़े छः, साढ़े छः को जब हम डालेंगे साढ़े छः, मतलब साढ़े छः सौ हो जाएगा, क्यों साढ़े छः सौ हो जाएगा, साढ़े छः सौ दो जीरो एक जीरो कट जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव आएगा, ठीक। अब ये आएगा माइनस में, ये किस में आएगा? माइनस में, क्योंकि ये माइनस माइनस प्लस फिर माइनस माइनस, तो ठीक, ये आएगा किसमें? माइनस में। <clears throat> जब ये माइनस में आएगा तो कितना आएगा माइनस में? देखो तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री, कितना आएगा? जीरो पॉइंट थ्री। हम इसको माइनस करेंगे, minus forty five plus six point two, six point two, यानी कि <clears throat> जब इससे माइनस करेंगे तो आएगा हमारा एट, एक पॉइंट के बाद आएगा eight, thirty eight point eight zero प्रतिशत नेट इफेक्टिव हमारा कितना निकल आएगा? Thirty eight point eight zero प्रतिशत, ऑप्शन नंबर हमारा चौथा। आगे बढ़ते हैं, ए इस टू बी दिया गया five is to one, the value of three A plus four B is to three A minus four B. देखो हमको रेशियो दिया गया, क्या दिया गया? रेशियो। तो हमें कोई भी पैनिक होने की जरूरत नहीं, हम जैसा रेशियो दिया गया तो हम वैसे ही रेशियो की रेशियो में वैल्यू रखते हैं, कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। यानी कि ए की वैल्यू पाँच और बी की वैल्यू ए रेशियो में पुट करेंगे तो हमें निकालना क्या है, three A plus four B upon three A minus four B, ठीक है। थ्री ए, ए की जगह क्या रखेंगे? पाँच, तिच पे पंद्रह minus sorry plus four into one, B की वैल्यू वन है, upon three into five minus four into one, ठीक है। अब क्या होगा, तिच पे पंद्रह चार उन्नीस, पंद्रह माइनस चार ग्यारह, मतलब जो रेशियो आएगा वो उन्नीस इस टू ग्यारह, क्या उन्नीस इस टू ग्यारह, वेरी सिंपल। आगे बढ़ते हैं, in what ratio sir land costing rupees 77.5 per kg be mixed with 83.5 kg per to get the average cost price of 80 rupees per kg. The resulting mixture, देखो ऐसे सवाल में जब कभी भी दिया जाए दो कॉस्ट, दो चीज़ों को मिलाया जा रहा है, ठीक है, और एक एवरेज, एवरेज चीज़ मिल रही है, एवरेज चीज़ को रखते हैं बीच, वहाँ लगाते हैं हम एलिगेशन। एलिगेशन का कॉन्सेप्ट एक छोटी सी वीडियो हम बना के डालेंगे इस पर, ठीक है, वहाँ देखना एलिगेशन क्या है। तो एलिगेशन देखो एलिगेशन कैसे लगाएँगे, देखो पहली क्वांटिटी और दूसरी क्वांटिटी को मिक्स, तो पहली क्वांटिटी का प्राइस कितना है 77.50 और दूसरी क्वांटिटी का है 83.50। अब जो इन दोनों का जो मिलाने के बाद जो प्राइस कितना हो जाता है 83 पॉइंट, सॉरी मिलाने के बाद जो प्राइस हो जाता था वो हो जाता है अस्सी रुपये। कितना, अस्सी रुपये। तो क्या करते हैं, जो रेशियो निकल कर आएगा वो इनका मिक्सचर का रेशियो निकल कर आएगा, किस अनुपात में ये मिलाए गए। तो हम डिफरेंस देखते हैं यहाँ पर, डिफरेंस हमेशा बड़े से छोटे को माइनस किया जाता है, ठीक है। इसको हम जब देखेंगे इन दोनों के बीच डिफरेंस कितना है, इन दोनों के बीच 80 और साढ़े सत्तर के बीच डिफरेंस कितना है, ढाई का, 2.5 का, और इधर कितना है साढ़े तीन का, साढ़े तीन का। जो क्वांटिटी का मिक्सचर होगा इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस और पचम पच्चीस, जो सिम जो रेशियो होगा इनका वो आएगा सात अनुपात पाँच। कितना, सात अनुपात पाँच, सात अनुपात पाँच के रेशियो में ये दोनों मिलाए जाएँगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A hemispherical dome of tom having diameter साढ़े तीन रुपए centimetre is to be painted. If the cost of painting twenty paise per centimetre square, then what is the cost of painting the dome. ठीक है, कह रहा है कि <clears throat> एक हेमिस्फेरिकल डोम है। हेमिस्फेरिकल किस प्रकार का होता है, हेमिस्फेरिकल हमारा होता है, स्फीयर को आधा कर दो ये हेमिस्फेरिकल होता है, ठीक है, ये हमारा हेमिस्फीयर होता है, ठीक है, ये हमारा हेमिस्फेरिकल डोम होता है। इसको पेंट करना है, ठीक, एक सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया को पेंट करने का क्या दिया गया है, बीस पैसे पर सेंटीमीटर स्क्वायर, पर सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है, ठीक है। अब बताओ what is the cost of painting पूछा, पूरे को पेंट करें, सरफेस एरिया को पेंट करेंगे ना भाई, तो सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर क्या होता है, सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर होता है हमारा सरफेस एरिया, यानी कि <clears throat> surface area क्या होता है, two pi r square, surface होता है टू पाई आर स्क्वायर. और हमको रेडियस क्या देगी, रेडियस देगी साढ़े तीन सेंटीमीटर। देखो साढ़े तीन सेंटीमीटर क्या हो, सात बटे नहीं व्यास दिया गया, ये क्या दिया गया डायमीटर, डायमीटर दी <clears throat> diameter दिया गया सात बटे दो, तो रेडियस क्या हो जाएगी, रेडियस होता है हमारे डायमीटर का आधा, तो रेडियस हो जाएगी सात बटे चार, कितनी हो जाएगी सात बटे चार। तो <clears throat> अब यहाँ पर रेडियस की वैल्यू रखेंगे, एक तो टोटल एरिया निकल कर आएगा जो हमको पेंट करना है, ठीक है। Total area to be painted बराबर हो जाएगा total area to be painted वो बराबर हो जाएगा कितना, two into twenty two upon seven, R हमारा कितना है यहाँ पर सात बटे चार, स्क्वायर करेंगे दो बार लिख देंगे, काम खत्म, सात से सात काटेंगे, ठीक। अब देखो <clears throat> चार से क्या कट जाएगा, इधर कट जाएगा, इधर बचेगा ग्यारह, यानी यानी कि जो हमारा टोटल एरिया आ जाएगा वो आ जाएगा सतहत्तर बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर, सतहत्तर बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर।
अब हमको निकालना के, हमको बोला गया है कि अगर 20 पैसे प्रति सेंटीमीटर वर्ग की दर से अगर पेंट किया जाता है तो बताओ एरिया कितना पेंट करना है इतना। अगर एक सेंटीमीटर स्क्वायर को पेंट करने में 20 पैसे लगते हैं तो सतहत्तर पॉइंट सतहत्तर बटे चार सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया को पेंट करने में कितने लगेंगे, सतहत्तर बटे चार इंटू <clears throat> बीस, बीस पैसा, <clears throat> तो बीस पैसा, ठीक। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जब सॉल्व करेंगे <clears throat> तो बीस पंचे सौ, चार पंचे बीस, इसको जो मल्टी तीन सौ पचासी रुपये, कितने, तीन सौ पचासी रुपये। ऑप्शन नंबर ओके, ये जीरो गड़बड़ा हो गया, ठीक है, तीन सौ पचास, ऑप्शन नंबर पहला हमारा क्या होगा, ऑप्शन नंबर पहला। आगे बढ़ते हैं। A travels a speed of 4 kilometer after traveling A for 5 hour. B start from the point same point with a speed of 10 kilometer प्रति घंटा in the direction of A. At what distance from the starting B meet the A. कह रहा है कि A travels at a speed of 4 kilometer प्रति, जो A है वो ट्रेवल करता है 4 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, कितनी, 4 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से, ठीक है। <clears throat> 5 घंटे तक ट्रेवल करता है, कितने, 5 घंटे। 5 घंटे तक ट्रेवल करने के बाद ए यहाँ पर सपोज पहुँच गया, ठीक है। अब जब ए यहाँ पर पहुँच गया तो बी उसी पॉइंट जहाँ से ए ने स्टार्ट किया था, बी इस पॉइंट से चलना शुरू करता है, ठीक है। स्पीड रहती है इसकी 10 किलोमीटर प्रति घंटा की, 10 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड रहती है। तो <clears throat> कह रहा है कि वो कितनी डिस्टेंस, कितनी दूरी के बाद, कितनी दूरी चलने के बाद, अब ए रुका तो चल, रुका तो नहीं, ए भी चल रहा है बी भी चल रहा है, तो कितनी दूरी के बाद जो बी है वो ए को पकड़ लेगा। तो सबसे पहले बताओ जो 5 किलोमीटर की दूरी, सॉरी 4 किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी से 5 घंटे में वो कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, वो डिस्टेंस कवर करेगा कितनी, कितनी से करेगा, चार पंच, डिस्टेंस बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। स्पीड हमारा 4 किलोमीटर प्रति घंटा है और टाइम हमारा 5 घंटे है, ठीक। उस कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, 20 किलोमीटर। कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, 20 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा, यानी कि जो 20 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा <clears throat> तो 20 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा, ये 4 की स्पीड से जाता है, ये 10 की स्पीड से। अब बताओ बी को, बी जाता है 10 किलोमीटर, तो अब जब दो और लोग एक ही डायरेक्शन में जाएँगे तो यहाँ पर क्या लगेगा, यहाँ पर लगेगा हमारा रिलेटिव स्पीड। और जब एक ही डायरेक्शन में होते हैं रिलेटिव स्पीड क्या होती है, एक ही डायरेक्शन में होते हैं तब रिलेटिव स्पीड हमारी माइनस होती है। तो जो रिलेटिव स्पीड हो जाएगी यहाँ पर कितनी निकल कर आएगी, रिलेटिव स्पीड निकल कर आएगी हमारी दैट इज 6 किलोमीटर प्रति घंटा। अब 20 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने के लिए जो बी को कितना समय लगेगा, जो हम समय लगेगा वहाँ पर लगाएँगे रिलेटिव स्पीड, तो टाइम यहाँ से निकाल लेंगे कितना, <clears throat> यहाँ से हमें पहले टाइम कैलकुलेट करना पड़ेगा कि 20 किलोमीटर चलने के लिए इसको कितनी दूरी, कितना समय लगेगा। तो टाइम बराबर क्या होता है, टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस हमारी कितनी है, 20 किलोमीटर प्रति घंटा। टाइम हमारा, स्पीड कितनी अच्छा है, यानी कि बीस बटे छः घंटे लगते हैं इसको जो 20 किलोमीटर <clears throat> बीस बटे छः घंटे के बाद ए के पास पहुँच जाएगा, ठीक है। कितने बाद? बीस बटे छः घंटे के बाद जो है बी ए के पास पहुँच जाएगा। अब डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या होता है? डिस्टेंस होती है हमारी डिस्टेंस बराबर फिर से स्पीड इंटू टाइम। और हमको अब जो डिस्टेंस मिलेगी वो मिलेगी कितनी दूरी चली है ए ने बी को, बी ने ए को पकड़ने के लिए, तो डिस्टेंस बराबर हो जाएगा स्पीड कितनी च-, जो अब यहाँ पे जो स्पीड होगी वो बी चलेगा ना, बी अब अपनी स्पीड से चल रहा है, यहाँ पे कोई रिलेटिविटी नहीं लग रही, बी को चलना है केवल बीस बटे छः घंटे, जब बीस बटे छः घंटे चल लेगा तो वो ए को पकड़ लेगा, यानी कि जो इस डिस्टेंस हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, स्पीड अगर हमारी दस है, <clears throat> speed अगर हमारी दस है तो बीस की बीस घंटे चलता, बीस बटे छः घंटे चल रहा है, तो इसको दो सौ बटे छः, दो सौ बटे छः इसको जब हम काटेंगे तो हो जाएगा तैंतीस पॉइंट तीन तीन किलोमीटर। जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा उसको बी ए को पकड़ने के लिए वो होगी हमारी तैंतीस पॉइंट तीन तीन किलोमीटर, ऑप्शन नंबर तीसरा। उम्मीद करते होंगे आपको ये सेट समझ में आया होगा। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।